Hello my dear friends and my dear students. In this video we are going to learn converting a question into an answer. हम क्वेश्चन से आंसर करते वक्त काफ़ी मुश्किलों का सामना करते हैं, लेकिन इस वीडियो में आप लोगों को ये आसान हो जाएगा कि एक क्वेश्चन को आंसर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। It's for communication purpose. कब, जब कभी आप English में बात करते हो, कोई भी क्वेश्चन आपको कोई पूछे तो आप उसका आंसर आसानी से दे सकते हो। But after watching this video there are some steps and the step number one is remove the WH word. वो क्वेश्चन में जो WH word रहेगा सबसे पहले आप उसको रिमूव कर देना, मतलब हटा देना। And number two is change the subject if it is required. Bracket में प्रोनाउन लिखा गया है, मतलब अगर वो सब्जेक्ट प्रोनाउन हो तो आप उसको ज़रूरत पड़ने पर आप चेंज कर सकते हो। Number three, place the first auxiliary before the main verb. जो क्वेश्चन में जो मेन वर्ब रहेगा, कोई भी मेन वर्ब एक रहेगा, कोई भी फॉर्म में हो, V one, V two, V three, V four, कोई भी फॉर्म में हो, जो ऑक्सिलरी रहेगा फर्स्ट ऑक्सिलरी, फर्स्ट ऑक्सिलरी इसलिए लिखा गया है, आ, कोई क्वेश्चन में एक से ज़्यादा ऑक्सिलरीज भी हो सकते हैं, लेकिन आपको क्या करना है, जो फर्स्ट ऑक्सिलरी रहेगा उसको मेन वर्ब से पहले लगा देना है। And step number four is answer the W H word. ये सब कुछ करने के बाद जो डब्ल्यू एच वर्ड को आप हटा दिए होंगे, वही डब्ल्यू एच वर्ड का तो कुछ इंटेंशन रहेगा ना, वो क्वेश्चन में पूछा गया होगा, तो वो डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर देना है। If the first auxiliary is do, does और did, it is added with the main verb. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Do, does, did, ये जो do group के ऑक्सिलरीज हैं इसको हम सिंपल हेल्पिंग वर्ब्स बोलते हैं। तो ये तीन सिंपल हेल्पिंग वर्ब्स अगर क्वेश्चन में रहेंगे और उसको हम लेके मेन वर्ब से पहले बिठाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, it is added with the main verb, main verb के साथ जुड़ जाएगा। कैसे जुड़ेगा? अगर डू रहेगा ऑक्सिलरी और उसमें जरूर main verb V one form में रहेगा, मतलब सिंपल फॉर्म में रहेगा, तो वो दोनों जुड़ के बन जाएगा वी वन। अगर डज रहेगा और वो दोनों मिलके बन जाएगा वी एस। अगर ऑक्सिलरी डिड रहेगा तो ये दोनों मिलके बन जाएगा वी टू।
तो आगे चलते हैं, देखते हैं कैसे हम एग्जाम्पल्स के ज़रिए कैसे ये बदलता है। Example number one is how can I speak in English. ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सब सब खुद को पूछते हैं। इसका फर्स्ट स्टेप अप्लाई करते हैं कि क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले ये जो डब्ल्यू एच वर्ड है ना, इसको हम अंडरलाइन किया गया है, उसको हम हटा देंगे। मार्क कीजिए ये ब्लू मार्क में है क्योंकि लास्ट में इसका आंसर दिया जाएगा। स्टेप नंबर टू क्या करना है, ज़रूरत पड़ने पर सब्जेक्ट को अगर प्रोनाउन है तो उसको बदल सकते हैं। इसमें क्वेश्चन है how can I speak in English, मैं English में कैसे बात कर सकता हूँ। यहाँ डब्ल्यू एच वर्ड को हटा देने के बाद ये बन गया can I speak in English, जैसे कि वैसे रह गया। लेकिन अगर आप किसी को सवाल कर रहे हो और वो आंसर दे रहा दे रहा है तो आई में आंसर तो नहीं देगा ना, ये बदल जाएगा, क्या हो जाएगा, you. Can you speak in English, खाली वो प्रोनाउन को बदल दिया, आई से यू कर दिया। स्टेप नंबर टू। और स्टेप नंबर थ्री है क्या करना है, वो फर्स्ट ऑक्सिलरी को, यहाँ पर ऑक्सिलरी क्या है, मॉडल वर्ब कैन है, इसको हम लेके मेन वर्ब से पहले बिठा देंगे। यहाँ पर देखिए कैन इधर है और मेन वर्ब स्पीक इधर है, ये सब्जेक्ट पहले आ गया और ये जो ऑक्सिलरी ये मेन वर्ब से पहले आ गया, you can speak in English. हमारा आंसर आधा बन चुका है। अभी फोर्थ स्टेप में क्या करना है, ये डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर देना है। डब्ल्यू एच वर्ड क्या पूछ रहा है, कैसे, तो उसका आंसर हम बोलेंगे क्या, you can speak in English by regular practice. Regular practice ये जो है ये ये भी ब्लू कलर में है, आपको पता चल रहा होगा कि ये डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर है, you can speak in English by regular practice. और एक एग्जाम्पल लेते हैं, where had you gone that day, उस दिन तुम कहाँ गए थे। यहाँ पर डब्ल्यू एच वर्ड है वेयर, फर्स्ट स्टेप में ये डब्ल्यू एच वर्ड को हटाएंगे, had you gone that day, जैसे कि वैसे खाली ये डब्ल्यू एच वर्ड नहीं है। स्टेप नंबर टू में क्या करना है, यहाँ पर यू की जगह पर आई लग सकता है, अगर ज़्यादा लोगों को पूछा गया हो तो वहाँ वी भी लगा सकते हैं। तो ये क्या हो गया, यू को हम बदल दिए, had I gone that day. इसको हम क्या करेंगे, ये जो ऑक्सिलरी मेन वर्ब से पहले लगा देंगे, क्या हो गया, तो आई इस तरफ आ जाएगा, I had gone that day. फिर लास्ट स्टेप में, स्टेप फोर में क्या करना है, ये डब्ल्यू एच वर्ड जो हम हटा दिए थे इसका आंसर करना है। वेयर मतलब कहाँ, तो I had gone to my friend's house that day. आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आप बोले थे कि लास्ट में ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन का डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर दिया जाता है, लेकिन ये बीच में कैसे घुस गया आंसर। इसका एक रूल है, an adverb of time is used after an adverb of place. ये एक एडवर्ब ऑफ टाइम है that day, to my friend's house एक एडवर्ब ऑफ प्लेस है, एडवर्ब नहीं फ्रेज है, ये दोनों ही फ्रेज है। दैट डे एक एडवर्ब फ्रेज है टाइम का, और टू माय फ्रेंड्स हाउस एक एडवर्ब फ्रेज है प्लेस का।
एडवर्ब ऑफ प्लेस के बाद ही टाइम लगाया जाता है, तो इसके वजह से ये बाद में आ गया और ये बीच में आ गया। और एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं। What do you want to buy, आप क्या खरीदना चाहते हो। पहला स्टेप क्या करना है, डब्ल्यू एच वर्ड को हटा देना है, यहाँ पर नहीं है। सेकेंड स्टेप क्या करना है, जरूरत पड़ने पर ये सब्जेक्ट को आपको बदलना है, ये प्रोनाउन है तो यू हो गया आई। थर्ड स्टेप में क्या करना है, डू यहाँ पर आ गया, do want is equal to want हो गया, तो हो गया आई वांट टू बाय, और लास्ट में डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर करना है, आई वांट टू बाय और डिक्शनरी। यहाँ दिया है do plus V one is equal to V one, ये फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई किया गया है। नेक्स्ट आता है when did you reach home last night, पिछले रात तुम घर कब पहुंचे। पहले क्या करना है, डब्ल्यू एच वर्ड को हटा देना है। सेकेंड में क्या करना है, तुम कब पहुंचे पूछा गया तो मैं या हम पहुंचे वो बोलेंगे, तो ये यू पहले चेंज हो जाएगा, आई या फिर वी, डिड यहाँ पर आ जाएगा, वो मार्क दिया गया है। डिड और रिच मिलके बन जाएगा reached. We reached home at ten last night. देखिए सबसे पहले वी रीच्ड होम यहाँ तक तो हमारा हो गया, लास्ट नाइट भी हो गया। यहाँ जो डब्ल्यू एच क्वेश्चन व्हेन कब, उसका आंसर दिया गया है एट टेन। ये भी बीच में आ गया क्योंकि लास्ट नाइट एक बड़ा टर्म है। मैं इसके ये, अ, वीडियो के जरिए आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। एडवर्ब ऑफ टाइम स्मॉलर से बिगर यूज किया जाता है। ये लास्ट नाइट एक, अ, बिगर टाइम है, एट टेन एक स्मॉलर टाइम है, वॉच टाइम है, तो ये स्मॉलर वाला पहले आएगा और बिगर वाला बाद में आएगा। इसके वजह से ये हो गया at ten last night. Number five, why does she come late every day, वो रोज क्यों लेट आती है। ये डब्ल्यू एच वर्ड है, इसको हम हटा देंगे और इसके बाद क्या करना है, डज आके बैठ जाएगा कम से पहले। डज और कम मिलके क्या हो जाएगा, हमारा रूल था does plus V one is equal to V S, तो वो हो जाएगा कम्स। तो क्या बन गया, she comes late everyday. जरूरत नहीं है आंसर देते वक्त, अब बोलोगे तो चलेगा, नहीं तो जरूरत नहीं है। शी कम्स लेट, अभी डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड का हम आंसर करेंगे because her home is so far, उसका घर काफी दूर है। लास्ट में कुछ मैं आप लोगों को बोलना चाहूंगा, the answer of some questions are different. Questions मतलब कौन से, लॉन्ग क्वेश्चंस। डिफरेंट मतलब descriptive, as per the intention of the questions. ये इसके लिए बोला कि क्योंकि कोई टॉपिक के ऊपर, कोई चैप्टर के ऊपर कोई लॉन्ग क्वेश्चंस दिया गया है, उसका आंसर ऐसा नहीं होगा जिस, जिस, अ, स्टेप के जरिए मैंने आप लोगों को सिखाया वैसा नहीं होगा, उसमें लंबा आंसर दिया जाता है। I hope you like the video. अगर आपको पसंद आया तो लाइक कर देना। अभी तक अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, अपने नियर डियर वंस को शेयर कर दीजिए। Thank you very much for watching. God bless you. Bye bye.